गुल्ड मॉर्निंग गाइज दिस इस अरोमा मैजिक रोज हिप स्किन टोनर सूथ एंड हाइड स्किन दिस फो ड्राइ स्किन यह ड्राइ स्किन के लिए है और यह 100 ml की बॉटल है अरोमा मैजिक के जित्ते भी प्रोडक्ट से वह बहुत ही ज्यादा अच्छे होते हैं और यह 100% free of alcohol है पेराबिन फ्री है आर्टिफिशल फ्रेग्रेस नहीं है आर्टिफिशल कलर नहीं है इसमें गाइस और यह इसमें विटामिन A, विटामिन C है अलोवेरा जूस है और इसमें लवेंडर ओयल है बहुत सारी फ्लार के एक्स्रेक्ट है और बहुत ही नाच्रल तरीके से इसको तयार किया गया है तो यह स्पेशली ड्राय स्किन के लिए है जो हमारे स्किन को हमारे सॉरी पोर्स को टाइटन करता है तो इसको आप यूज कर सकते हैं और इसकी MRP है 140 रूपी और बहुत ही अच्छी बोटल है दिस इस अरोमा माजिक रॉस हिप स्किन टॉनर गाकर सब्स दें हैं तो इसको आपगशर करता है बहुत ही इनर्रेजल्प बहुत ही ज्यादा अच्छे होते हैं जो भी हमारा होता है उसको हम आप्तर चलेंजिंग यूज करते है जिते भी तोनर सोते हैं चाहे आप अपने में पैस वोश कर रहे आप इसको अपने face पे spray करेंगे तो आपकी eyes बंद होनी चाहिए और 1 minute के लिए आप अपने eyes को बंद रखेंगे तरीके से और 2 minute के लिए हम छोड़ देंगे अपने face को इसी तरीके से क्योंकि हमारी eyes पे बिये गया है इसको eyes से avoid करना है तो इस तरीके से पहले मैं अपनी eyes को अच्छे तरीके से wipe कर लूँगी फिर हम अपनी eyes को खोलेंगे और इससे भी बहुत ही easy technique है जिससे आपकी eyes पे किसी भी तरीके का कोई हाम ना पहुंचे तो आपको कोई भी इस तरह का napkin लेना है paper napkin आप ले सकते हैं या फिर आप cotton का use कर सकते हैं cotton का एक piece लेंगे उसको पाने में डिप करके आप squeeze कर लेंगे and then इस तरीके से आप इस पर spray करेंगे और आप अपने face पे अच्छे तरीके से one minute तक इसको हम tone करेंगे जितने भी हमारे face के जितने भी pores जो open है वो उसको tighten up करता है हम जो रोम छिद्र जो होते हैं वो open हो जाते हैं जब भी हम अपने face को clean करते हैं उसको उसके size में उसको minimize करने के लिए या जिस size का वो था वापिस उसकी shape में ले जाने के लिए ही हम toner का use कर सकते हैं और toner जो है boys girls सब को use करना चाहिए क्योंकि boys भी face wash करते हैं तो उन्हें भ बहुत ही अच्छे हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो like share subscribe जरूर कीजिएगा